कोरिया के टाप पाँच ऐसे खाने जो मैं हर भारतियों को एक बार ट्राइक करने के लिए जरूर कहूंगा भाजोन, दे ग्रीन अनियन पैंकेक और यह कहिए कि कोरियन पिजा यह दिखने में बिलकुल पराठे की तरह होता है, आलू पराठा या प्याज पराठा, पनीर पराठा जैसा कि आब भारत में खाते हैं इसमें कई तरीके के मिश्रण जैसे गेहूं के आटे, स्क्वीर, सेलफिश, शीप और अनपसंदीदा समुदरी भोजन का मिश्रण होता है ये एक कोरियाई भोजन है, जिसका स्वाद बहुत ही सौक्ट यानि बालीक और नरब होता है इसको खाने के में आपको बहुत मज़ा आता है, आप इसको किसी स्नेक्स या चाय के साथ भी खा सकते हैं लेकिन जब आप कोरिया में हैं तो आपको इसको माकोली यानि कोरियन, कोरियन ताडी या ट्रेडिशनल ड्रिंक कह लिजिए अगर आप बारिश के सीजन में इसे खाते हैं तो आपको स्वाद में बहुत मज़ाएगा जब पानी गिर रहा हो और आप ग्रीन अनियन पैनकेक खा रहे हो तो उसका स्वाद दो गुना हो जाता है ऐसा कहा जाता है कि भारतिय लोगों के अनकूल इसे बनाया गया है यह ऐसी डिश है जिसे आप किसी भी इवेंट या आपके साथियों के साथ बैठ कर बातचीत करते हुए किसी मीटिंग की डिस्क्रिशन करते हुए आप खा सकते हैं और यह ऐसी डिश है जो आपके स्वाद को और बहतर बनाता है इसलिए मैं आप सभी से कहूंगा कि दा ग्रीन अनियन पैंकेक यानी कोरियन पीजा एक बार जरू ट्राय करें और इसका दिल्चस्प मजा लें यह ऐसा भोजन है जो आपको कोरियाई भोजनों में हमेशा के लिए यादगार एक चाप छोड़ता है दा ग्रीन अनियन पैंकेक यानी कोरियन पीजा भाज ओन